हाँ, इसी क्रम में आगे देखिए कि ये खंड ख है, जहाँ व्याकरण का भाग है। व्याकरण भाग में आप देख रहे हैं कि जैसा व्याकरण आप पहले पढ़ते चले आए हैं, चाहे आपके पास टेंथ तक हिंदी अनिवार्य रही हो या एक कई कई जगह एट्थ तक रही है, जहाँ तक भी आपने पढ़ा है निश्चित रूप से आपने व्याकरण पढ़ी होगी और आपके इस कोर्स में भी करीब करीब वही सारे व्याकरण के अंश हैं। जैसे आप देख रहे हैं सिलेबस में सबसे ऊपर लिखा हुआ है निबंध है, फिर कार्यालयीन लेख हैं जिसमें तमाम तरह के पत्र हैं, फिर संक्षेपण है, पल्लवन है, शब्द निर्माण की प्रविधि यानी शब्द कैसे कैसे बनते हैं, उपसर्ग है, प्रत्यय है, संधि है, समास है, इनसे शब्दों का निर्माण होता है वो आपको बताया बताया जाएगा। शब्द शुद्धि और वाक्य शुद्धि सिखाई जाएगी, मुहावरे और लोकोक्ति, पारिभाषिक शब्दावली और शब्दों के प्रकार जिसमें संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया विशेषण, ये सभी चीज़ें, यानी पूरी तरह से आपकी जो व्याकरण है वो इस पचास नंबर में कवर होगी। पाँच पाँच नंबर आपके सामने दिख रहे हैं आपको, जो मैं स्क्रीन शेयर कर रही हूँ उसमें आपको, तो उसी हिसाब से आपको तैयार करनी है। हम आपको नियमित कक्षाओं में ये सारी सामग्री देते रहेंगे और आप उसके आधार पर अपनी तैयारी करें। आज मैं ये सिलेबस के बारे में बताया है पहले चैप्टर में, उसके बाद आपको इन्हीं आधार पर, इस सिलेबस के आधार पर ही पाठ डाले जाएंगे और आप उसको पूरी तरह से पढ़कर अपनी परीक्षा आसानी से दे पाएंगी, ऐसी मुझे उम्मीद है। तो चलिए अब हम आगे के पाठों की बात करेंगे।
करके बैठ जाए। अपने सामने किसी चौकी को रखे, उस पर काला कपड़ा बिछाए और काला कपड़ा बिछाने के बाद उस पर देवी का कोई चित्र स्थापित करे। यदि समय पर कोई देवी का।